हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों यहां पे अगर आपको रोब्लॉक्स के एप्लीकेशन में आपको इस तरीके से Problem आता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर आपको लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे लिखा रहता है We are experiencing technical difficulties please try again later. तो यहाँ पे आपको इस तरीके से Problem आता है, तो इस Problem को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे और ये Problem आपके फ़ोन पर क्यों आ रहा है उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे इस Problem को सॉल्व करना है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको इस Problem को सॉल्व करने से पहले आपको मैं ये बता देता हूँ कि ये Problem आपके फ़ोन पर क्यों आ रहा है। तो गाइज़ यहाँ पे अभी कुछ दिन पहले जो है जो रोब्लॉक्स का एप्लीकेशन है उसमें जो है सर्वर डाउन का Problem आ रहा था, तो जो एप्लीकेशन है वो डाउन हो चुका है, तो वो जो है कुछ दिन बाद यहाँ पे यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो ये तो बात है कि ये सर्वर डाउन होने के कारण ये Problem आ रहा है। तो अगर यहाँ पे आप बाद में ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको इस Problem को कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको इसको सबसे पहले चेक कर लेना है, रोब्लॉक्स का जो एप्लीकेशन है उसको चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में ये जो एप्लीकेशन है वो अपडेट है कि नहीं है। तो इसको आपको सबसे पहले अपने फ़ोन पर चेक करना है। तो आप लोग चेक कर लीजिए, अगर अपडेट नहीं है तो आप लोग अपडेट कर लीजिए, तो उसके बाद आपकी Problem सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस Problem को सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आप लोग अपडेट भी कर चुके हैं और फिर भी आपको Problem आ रही है तो आप लोग सेटिंग को ओपन करिए, उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है रोब्लॉक्स। रोब्लॉक्स लिखने के बाद आपके सामने आ जाएगा रोब्लॉक्स का जो एप्लीकेशन है वो आएगा, उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे जाना है और यहाँ पे आपको क्लियर कैचे कर देना है नॉर्मल सा। नॉर्मल से क्लियर कैचे करने के बाद आपकी जो Problem है वो यहाँ पे यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस Problem को सॉल्व कर पाएंगे।